हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं डिलीवरी लिमिटेड इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स तो रिजल्ट्स में मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट्स को डिस्कस करेंगे। ये है इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में nineteen thousand three hundred forty two point nineteen million rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम बढ़ी है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी का freight handling and service cost and अलग अलग प्रकार के बहुत सारे कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर twenty one thousand seventy six point one million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। कंपनी की जो इनकम है ना वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम हो रही है और कंपनी के एक्सपेंसेस है वो उतने ज़्यादा तेज़ी से कम नहीं होते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट या लॉस की बात करें तो इस कंपनी ने इस क्वार्टर के अंदर लॉस जनरेट किया है one thousand five hundred eighty six point seventy four million rupees का कंपनी का नेट लॉस देखने को मिल जाता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के losses उतार चढ़ाव भरे देखने को मिल जाते हैं। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो minus two point one four rupees के देखने को मिल जाता है और कंपनी के ईपीएस भी वॉलेटाइल देखने को मिलता है। ओवरऑल डिलीवरी ये जो कंपनी है ना उसका जो रिजल्ट है वो मेरे हिसाब से कुछ खास अच्छा अभी तक नहीं देखने को मिला है। इस कंपनी के शेयर में मेरा तो यही ओपिनियन रहेगा, इन्वेस्टेड हो इस कंपनी के शेयर को ज़रूर से होल्ड रख सकते हो लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से हाई रिस्क के साथ। बाकी यार इस कंपनी के शेयर में न्यू इन्वेस्टमेंट आप लोग ना ही करो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यार अमेजोन जैसी बड़ी कंपनी भी अभी यहाँ पर डिलीवरी सेगमेंट के अंदर ये कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है, अमेजोन की बात करें तो, ठीक है। तो यार ये कंपनी को प्रॉफिटेबल होने में अभी और टाइम लगेगा, तो मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा इन्वेस्टेड हो होल्ड रख सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, बाकी यार अभी के लिए न्यू इन्वेस्टमेंट मत करना, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।